पिशे जा रहे हैं या उसी जगे पर खड़े हैं दोनों में फिलिंग करना है और तैयारी करो भविष्ट के लिए समय निकालो साधना करो गुरू शरणागती करो और अंतात्रण को शुद्ध करो ये जीवन ना बालक के लिए ना जुवा के लिए ना बृद्ध के लिए किसी के लिए रियायत नहीं करता है किस छण में किसको जाना पड़ जाए यहां कोई ये कायदा रही है कि पचीश साल तो पक्का है पैदा होते समय ही मर गया जमीन पर गिरने के पहले ही मर गया लो अब बिचारा हो का करेगा इसलिए उधार नहीं करना है बहुत समस्दारी के साथ जिसके गुरू ने जैसा मार्ग बताया है भक्ती करने का उसी के अनुसार चलो किसी भक्ती और मार्ग की बुराई करो लेकिन उसके दूर रहो जिस मार्ग से तुम्हें लाभ हो रहा है चल ले होुसी मार्ग का उलम ले करके यानि भक्ति मार्ग में भी बहुत से मारग है ना श्रमणं कीरतनम विश्णोर अर्चनम भगवान के कोई मूर्थी पूजा करता है कोई कोई भगवान की जास्ता करता है कोई बंदन करता है कोई खाली इसरमण करता है और एक प्रकार की भक्ति है तो तुम के सिनकते में करने के लिए यह दिकार पाढ़े हमारी चीम सही है और उभी सही है जिसके जैसे रूची रो करने दो तमाम जैन्मों के संस्कार अलग-अलग होते हैं किसी के श्रवण भक्ति में रूची है किसी के कीर्टन में रूची है लेकिन सब भक्तियों में स्मरण प्रमुख है मनेर स्मरण प्राण भगवान का रूप ध्यान कंपल्शरी है और उनके दर्शन की परमभ्याकनोता बढ़ाना ये कंपल्शरी है और निश्काम भावना रखकर स्यामसंदर के ही सुख की कामना रखना ये कंपल्शरी आइसा सब करते हुए हम अपने अंतार्ण को सुध्ग्र करने का मार्ग प्रशस्थ करें थील करके आगे बढ़ें तो मानौदेस रखन हो जाएगा जब बन्तुपे तो गुरू कृपा कर्के दिभ्र प्रेम निप्र शक्ति देदेगा फिर हमारा काम समापत हो जाएगा स्दा पस्चन्क सुझड़ आत्त विश्नों परमपदम फिर भगवाण का नित्य कई कर्य प्राप्त करेंगे नित्य दास हमारा ut रूप है भगवान की दास्ता को हमको अनंतकाल को मिल जाएगी तो स्रीक्रिष्ट जर्ण